सपा खेमे में दौड़ी खुशी की लहर। 2022 में मैनपुरी की करहल विधानसभा से जीता था चुनाव। क्या सेंट्रल पॉलिटिक्स पर फोकस करेंगे अखिलेश? क्या चाचा शिवपाल होंगे नेता प्रतिपक्ष? दिल्ली या लखनऊ किसे चुनेंगे अखिलेश? नमस्कार, आप देख रहे हो Uttar Pradesh Times, में आपके साथ अदिति शर्मा। लखनऊ में हुई घोषणा के बाद यह निश्चित हो गया कि सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव कन्नौज लोकसभा की सीट से सांसद बने रहेंगे। अखिलेश ने 2022 में मैनपुरी की करहल विधानसभा से चुनाव जीता था। हाल में वह कन्नौज लोकसभा से चुनाव लड़े और जीत दर्ज की। इसके बाद से कयास लगाने जाने लगे कि वह करहल छोड़ेंगे या फिर कन्नौज से इस्तीफा देंगे। तो वहीं शनिवार को करहल विधानसभा से इस्तीफा देने की लखनऊ में हुई घोषणा के बाद कन्नौज लोकसभा सीट से सांसद बने रहने की घोषणा सुनते ही सपा नेता को दोगुनी खुशी मिल गई। इसकी घोषणा होते ही सपा खेमे में खुशी की लहर दौड़ गई। सपाई इसे अब लोकसभा जीत के बाद सीट न छोड़ने से दोगुनी खुशी बताकर जश्न मना रहे हैं। सपा जिलाध्यक्ष ने बताया कि उन्हें भरोसा था कि कन्नौज की जनता और संगठन को सपा अध्यक्ष निराश नहीं करेंगे। सपा नेता जयकुमार ने कहा कि सपा मुखिया जब भी कन्नौज से सांसद रहे तो यहां विधानसभा चुनावों में खासी बढ़त मिली है। इससे अब विधानसभा चुनाव 2027 में कन्नौज समेत आसपास जनपदों की सभी विधानसभा क्षेत्र में सपा को जीत मिलेगी। अखिलेश यादव फिलहाल केंद्रीय राजनीति पर ध्यान केंद्रित करेंगे। samajwadi party ने लोकसभा चुनाव में अपना अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। अखिलेश के सीट छोड़ने के बाद तेज प्रताप यादव करहल से प्रबल दावेदार होंगे। तेज प्रताप पहले मुलायम सिंह और इस चुनाव में डिंपल यादव के साथ मैनपुरी में प्रचार कर चुके हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि अखिलेश यादव के दिल्ली की राजनीति में आने के बाद यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद कौन संभालेगा। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि शिवपाल यादव को विधायक दल का नेता बनाया जा सकता है। चूंकि शिवपाल अब विधायक दल में सबसे वरिष्ठतम सदस्य हैं, इसलिए माना जा रहा है कि उन्हें नेता प्रतिपक्ष का पद दिया जा सकता है। फिलहाल इस पर आखिरी फैसला अखिलेश ही लेंगे। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।